Hello everyone, welcome back to my channel, this is Jayutube. आपका स्वागत है मेरे आज के इस नए Video में। आज के इस नए Video में मैं लेकर आया एक और न्यू K-pop Audition टिप जो कि है आपके लिए काफी यूजफुल, क्योंकि जब भी आप ऑडिशन में अप्लाई करते हैं तो आपसे एक कंडीशन रखी जाती है कि अगर आपको पिक्चर्स अपलोड करनी है तो एक पर्टिकुलर फॉर्मेट बताया जाता है कि आपको यही अपलोड करना है, इसी फॉर्मेट में वो पिक्चर होनी चाहिए, वरना आपकी जो फोटोज है उन्हें इंक्लूड नहीं किया जाएगा ऑडिशन के लिए। और उस तरह दूसरी चीज Video के लिए भी है कि आपसे एक फॉर्मेट मांगा जाता है, एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में आपकी Video होनी चाहिए, अदरवाइज वो आपकी Video को ऑडिशन के लिए इंक्लूड नहीं करते हैं। तो आपको मैं इस Video में बताऊंगी कि क्या क्या फॉर्मेट होते हैं और कौन से फॉर्मेट में आपको अपनी Video बनानी है और कैसे आप उन Video के उन फॉर्मेट्स को चेंज कर सकते हैं ताकि आप ऑडिशन में अप्लाई कर पाए, अपनी वीडियोस और फोटोज को अटैच कर पाए। सब कुछ मैं आपको इस Video में बताऊंगी, तो Video को आखिर तक जरूर देखेगा ताकि अगली बार से जब भी आप अपने डॉक्यूमेंट्स, अपनी फोटोज, अपनी वीडियोस को जब अपलोड करें तब उसमें अपलोड करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो इस Video को स्टार्ट करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और टैप कर दीजिए बेल आइकन पर, ताकि जब मैं कोई नया Video डालूं आपको पता चल जाए। और साथ ही Video को लाइक कर दीजिएगा, इससे मोटिवेशन बना रहता है। और साथ ही मेरा Jayutube नाम से फेसबुक पे पेज है, आप उसे भी फॉलो कीजिएगा। मैं वहाँ पर डेली आपके क्वेश्चन के सवालों के जवाब देती हूँ जो आपको क्यूरीज होती है और सारी अपडेट डालती हूँ जो यूट्यूब पे नहीं डाल पाती हूँ वो मैं फेसबुक पेज पे डालती हूँ, तो मुझे आप वहाँ पे फॉलो कीजिएगा। तो चलिए देर न करते हुए Video को स्टार्ट करते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ how to know the format of your videos. आप कैसे अपनी Video का फॉर्मेट पता कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आपने अपनी Video बनाई है अपने कैमरे से, अपने फोन से जो Video बनाई है, तो आप जाकर चेक करेंगे। देखिए मैं एग्जांपल में आपको दिखा देती हूँ। जैसे ये मेरे पास ये Video है, इसके मैं डिटेल्स में चेक कर लेती हूँ। देखिए यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद देखिए आप यहाँ पाथ में देखिए, आपको Video के पाथ में दिखेगा आपके, देखिए ये एम पी फॉर्मेट में, एम पी फोर फॉर्मेट में है। ओके, सो आप समझ जाइएगा कि ये एम पी फोर फॉर्मेट जो है ये जो मोस्टली है वीडियोस में होता ही है, तो ये नॉर्मल है। मगर कुछ कंपनियां जो है Video का फॉर्मेट डब्ल्यू एम ए फॉर्मेट मांगती हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे अपनी एम पी फोर फॉर्मेट की जो Video फाइल है उसको आप कैसे चेंज कर सकते हैं डब्ल्यू एम ए फाइल में। How to change M P four file into W M A file format. तो देखिए सबसे पहले आपको ये करना है कि आपको अपना फाइल मैनेजर खोल लेना है। तो देखिए फाइल मैनेजर खोलने के बाद आप देखिए अपने Video का सेक्शन में जाइए और देखिए उसके बाद इसमें आप कोई सी एक Video को सिलेक्ट कर लीजिए और उसमें देखिए उस Video की डिटेल में जाइए। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका जो फॉर्मेट है वो दिया है एम पी फोर फॉर्मेट। तो हमें इसे चेंज करना है डब्ल्यू एम ए फॉर्मेट में। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस फाइल को सिलेक्ट कीजिए और देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है रीनेम का, यहाँ रीनेम पे क्लिक कीजिए। रीनेम पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे जो है लिखा है ये एम पी फोर, इस एम पी फोर को हटाकर आपको यहाँ पे लिख देना है डब्ल्यू एम ए फाइल। आप जैसे यहाँ पे डब्ल्यू एम ए फाइल लिखेंगे और यहाँ पे फिर ओके पे क्लिक कर दीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे इसके बाद आपको ऐसा करना है कि अपना रिफ्रेश कर लेना है फाइल मैनेजर, और रिफ्रेश करते से आप देखेंगे आपके सामने एक और Video आ चुकी है। अब हम देखिए उस Video को आप देखिए उसका जो है आप चेक कर लीजिए उसकी डिटेल्स। तो डिटेल्स में हम देखिए क्लिक करते हैं तो देखिए आप देखिए इसका पाथ दिया हुआ है W M A format. W M A format में देखिए तो ये हमारी फाइल हो चुकी है एम पी फोर फॉर्मेट से चेंज होकर W M A file format change हो चुकी है, जो यही हमें करना था। मोस्ट ऑफ द ऑडिशंस में सभी कंपनीज जो है जो video का फॉर्मेट है वो डब्ल्यू एम ए फॉर्मेट में ही जान मांगती हैं, क्योंकि जो डब्ल्यू एम ए फॉर्मेट में होता है आपकी जो video है वो audio फाइल में चेंज हो जाती है और जो है ये बेनिफिट हो जाता है, एक ही फाइल से audio और video दोनों का काम हो जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ आप कैसे फाइल चेंज कर सकते हैं अपनी डब्ल्यू एम ए फाइल को एम पी फोर फॉर्मेट में। जैसे कि मैंने आपको बताया था फाइल को रीनेम करना, तो अब जहाँ पे आपने डब्ल्यू एम ए फाइल लिखा था वहीं पे आपको चेंज करके लिख देना है M P four format, M P four लिख देना है बस, और वैसे ही आपकी जो है वो video है वो चेंज हो जाएगी एम पी फोर फॉर्मेट में। और यही हमने video को, हमारी जो video की फाइल है उसे हमने चेंज कर लिया है।
K-pop Audition को पास करने में कुछ टिप्स एंड एडवाइसेस की जरूरत है तो ज्वाइन मेंबरशिप। मैं अपने यूट्यूब चैनल Jayutube पर आपको K-pop Audition के एडवाइसेस और टिप्स और K-pop Audition के ट्यूटोरियल्स देती हूँ। I hope आप मेंबरशिप को ज्वाइन करें। ये मेंबरशिप ज्वाइन करके आपको काफी इंस्टेंट एक्सेस मिलेंगे जो आपको हेल्प करेंगे आपको K-pop Audition को पास करने में, ताकि आपका Kpop Idol बनने का सपना पूरा हो सके।
कुछ मल्टीपल बेनिफिट्स हैं जैसे कि loyalty badges, emojis and perks, member only chat rooms. यहाँ पर सिर्फ जो मेंबर्स होंगे जिनके पास मेंबरशिप होगी उनके लिए एक अलग से चैट रूम बनाया जाएगा जहाँ पे सभी आप लोग बात कर सकते हैं और अपनी वरीज को सॉल्व कर सकते हैं कंसल्ट करके। मेंबर ओनली लाइव चैट्स, जितने भी मेंबर्स होंगे जिनके पास मेंबरशिप होगी उनके लिए एक लाइव चैट मैं ऑर्गेनाइज करूंगी कुछ टाइम में, ताकि वो लोग अपने से बात कर सकें, सभी आप क्या फ्रेंड्स हो सकें और अपनी जो बातें हैं अपने एक दूसरे से शेयर कर सकें। पर्सनल चैट्स, इसमें आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हैं, अपनी वरीज और अपने जो भी आपको टिप्स चाहिए, कुछ भी ऑडिशन से रिलेटेड, ऑडिशन video से रिलेटेड सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। इसके साथ साथ वीकली और मंथली इवैल्यूएशन सेशंस, आपके ऑडिशन video और आपके ऑडिशन के डांस, सिंगिंग और फोटोज उनके आप मुझे सेंड कर सकते हैं ताकि मैं आपको इवैल्यूएशन कर सकूं, बता सकूं कि वो जो आपने फोटोज और videos बनाई हैं वो आपके जो ऑडिशन में अप्लाई करने के लायक है या नहीं है। अर्ली एक्सेस टू videos, जो मैं videos डालती हूँ उस पर आपको अर्ली एक्सेस मिल सके ताकि आप जल्द से जल्द अप्लाई कर सके, क्योंकि आप भी जानते हैं आजकल जो ऑडिशन होते हैं उनकी जो है जो ड्यूरेशन होता है वो होता है फोर्टी एट आवर्स का। आपको जल्द से जल्द अप्लाई करना होता है क्योंकि आजकल सीट्स बहुत ही जल्दी फुल हो जाती हैं, इसलिए आपको जल्दी से जल्द पता चल सके कि किसका ऑडिशन हो रहा है, कब हो रहा है, तो वो आपको मिल सकती है एक्सेस इस पर भी। और साथ ही प्रायोरिटी टू कमेंट्स, क्योंकि जो ये भी K-pop Audition's होते हैं वो ग्लोबल लेवल पे होते हैं, तो सभी लोग इसके लिए अप्लाई करते हैं, इसलिए जो मेरे पास कमेंट्स आते हैं वो भी बहुत ज्यादा नंबर पे आते हैं, इसलिए मैं सिर्फ कुछ को ही रिप्लाई कर पाती हूँ, कुछ को नहीं रिप्लाई कर पाती हूँ। इसलिए अगर आपकी मेंबरशिप होगी तो आपके जो कमेंट्स हैं उनको मैं प्रायोरिटी दूंगी और उन्हें सबसे पहले रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी।
आप लोगों की मेंबरशिप को ज्वाइन करने से जो सपोर्ट मुझे मिलेगा, ना कि सिर्फ आप बेनिफिट्स को रिसीव करेंगे बट आप मेरी भी मदद करेंगे, ताकि ऐसे ही मैं यूट्यूब पर videos को क्रिएट करती रहूं और आपके K-pop Audition का पास करने में और आपका Kpop Idol बनने का सपना पूरा होने में एक जरिया बन सकूं। So join the membership now.
सबसे पहले हम बात कर लेते हैं how to know the format of pictures. आप कैसे अपनी वो पिक्चर्स का फॉर्मेट पता कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए जो भी ऑडिशंस होते हैं, K-pop Audition's होते हैं, ऑनलाइन होते हैं, ग्लोबल होते हैं या ईमेल ऑडिशंस होते हैं, सभी में एक ही फॉर्मेट मांगा जाता है या एक से दो मांगे जाते हैं, जो कि होते हैं या तो उनके जो पिक्चर्स है उनका फॉर्मेट पीएनजी होना चाहिए या jpg होना चाहिए। ये दो हैं जो मेन है जो मांगे जाते हैं हर ऑडिशंस में। तो मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे पता कर सकते हैं अपने फोटोज के
images के, स्क्रीनशॉट्स के या कैमरा के जो videos हैं या फोटोज हैं, आप कैसे पता कर सकते हैं उनका फॉर्मेट। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ। देखिए,
अब देखिए सबसे पहली बात है कि मोस्ट ऑफ द लोग जो है जब ऑडिशन के लिए फोटोज अपनी क्लिक, क्लिक करते हैं तो मोस्टली अपने फ़ोन में क्लिक करते हैं, तो यह जो फोटोज जाएंगी जब आप photo क्लिक करेंगे वो कैमरा में जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले अपना मैं कैमरा खोल लेती हूँ, कैमरा में से मैं एक photo सिलेक्ट कर लेती हूँ। ओके, ये वाली ले लेते हैं। अब देखिए इसमें यहाँ पे कैमरे में आप जब डिटेल्स में जाएंगे नीचे देखिए यहाँ पे क्लिक कीजिए और फिर आप यहाँ देखेंगे जो डिटेल्स में आपको पाथ ढूंढना है। देखिए पाथ जहाँ पे लिखा है ये देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि जो आपने कैमरे से जो photo खींची है यानी अपने फोन से जो photo खींची है आपने, वो जो है मोस्टली jpg फॉर्मेट की होती है। क्या होती है? jpg फॉर्मेट की। और ये जो jpg फॉर्मेट होता है मोस्ट ऑफ द ऑडिशन में अप्लाई होता ही है, उनसे यही फॉर्मेट मांगा जाता है। अगर आप पिक्चर अपनी अपलोड करते हैं तो आपसे jpg फॉर्मेट ही मांगा जाता है। बट देखिए कुछ कुछ जगह पे है पीएनजी फॉर्मेट मांगा जाता है। तो पीएनजी फॉर्मेट हम देखते हैं। देखिए अब आप नेक्स्ट में अपने यहाँ पे स्क्रीनशॉट देखिए, स्क्रीनशॉट में अपना मैं जाके चेक करती हूँ तो देखिए स्क्रीनशॉट में आपको देखिए तो यहाँ पे देखेंगे कि ये, ये ये वाला सेलेक्ट कर लेती हूँ मैं। ओके, उसमें आप डिटेल्स में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे जो स्क्रीनशॉट है ये, इसका जो फॉर्मेट दिया हुआ है वो देखिए यहाँ पे पीएनजी लिखा है। आप इसका पाथ में देखिए, ये फाइल के इन्फो में देख लेंगे, दोनों जगह आपको पीएनजी फॉर्मेट में दिख रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमको पता चल गया कि जो हमारा स्क्रीनशॉट है ये पीएनजी फॉर्मेट में है।
तो यही थी वो सभी Kpop Audition Tips जिसमें आप अपने videos, अपने photos के फॉर्मेट्स को पता कर सकते हैं और कैसे आप video के फॉर्मेट्स को चेंज कर सकते हैं पर्टिकुलर कंपनी के अकॉर्डिंग, उनकी कंडीशन के अकॉर्डिंग जो फॉर्मेट उन्होंने मांगा है उसे कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है।
That's it for today's video. I make more updates related to BTS, K-pop, K-pop audition tutorials, K-pop audition tips, life of K-pop trainee and idol, and content videos like this. You can check out my playlist. I will leave the link in the description box. Those who are curious related to video, ask me in my comment box. If you liked what you see, then make sure to click the subscription button. It will help me to grow. Also help me to make more updates related to BTS, K-pop, K-pop audition tips, K-pop audition tutorials, content videos like this in the future. And also follow me on Jayutube page of Facebook so that you can get updates of K-pop auditions very fast. And love you all, stay safe. See you guys on my next video. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to my channel Jayutube. Bye bye.
Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.